तो भाई काफ़ी भाई परेशान हो रहे थे, टीएफटी काफ़ी भाइयों का नहीं चल रहा था, मैंने पहले भी बताया था, लेकिन अब टीएफटी ने नया अपडेट दे दिया है। इसके अंदर आपके सभी एरर यहाँ पे फिक्स कर दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो आपका टीएफटी है फोर पॉइंट यहाँ पे four point six point four point four version जो आपका चला हुआ है वो यहाँ पे आप अब जो है कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है इंस्टॉल करते समय, ओपन करते समय। तो यहाँ पे टीएफटी ने ये यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। उसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, रीड फ्लैश कर सकते हैं, राइट फ्लैश कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, रीसेट एफआरपी कर सकते हैं। जो आपके लेटेस्ट मोबाइल आ रहे हैं प्रीलोडर पे जो काम कर रहे हैं वो भी इसमें ऐड कर दिए गए हैं, और जो आपके ब्रो मोड में काम कर रहे हैं वो भी अभी इसमें ऐड कर दिए गए। उसके बाद रोक चिप यहाँ पे कुछ चला हुआ है, ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो अभी तक तो कोई शायद सेट मैंने देखा नहीं है, बाकी टैब में तो मैंने जो है चिप देखी है ये वाली, लेकिन जो मोबाइल है मोबाइल में शायद मैंने अभी तक नहीं देखी है। तो आपको पता है भाई, पता नहीं कौन से मोबाइल में क्या लगा के दे दे, तो ये चलता ही रहता है सिलसिला, वो आप देख लिया करो कौन सा पोर्ट बना रहा है, ठीक है। एसपीडी का बना रहा है तो एसपीडी सीपीयू लगा, एमटीके का बना रहा है एमटीके सीपीयू लगा, और क्वालकॉम वाला बना रहा है तो क्वालकॉम सीपीयू लगा। सिंपल सा प्रोसेस होता है समझने का इसको। सबसे पहले आप देखो वॉल्यूम अप एंड डाउन दबा के आपका मोबाइल कनेक्ट हो रहा है तो एमटीके वाला है, और एसपीडी का पोर्ट बना रहा वॉल्यूम अप एंड डाउन दबा के वो एसपीडी का है। लेकिन आपका mobile volume up and down दबाने से कई मोबाइल क्वालकॉम का पोर्ट बना देते हैं, लेकिन जो नहीं बना रहे हैं वो आपके क्वालकॉम के सेट है, वो आपको टेस्ट पॉइंट से करने पड़ेंगे, ठीक है। ये बात छोटी ध्यान रखा करो आप। उसके बाद यहाँ पे कुछ और भी यहाँ पे ब्रांड ऐड की गई है, लेटेस्ट अपडेट आ रहे हैं भाई एक से एक यहाँ पे। तो एक बार मोटे मोटे यहाँ पे देख लेते हैं किस चीज़ में अपडेट दिया इन्होंने, क्या किया है। मेरे हिसाब से जो बग थे वही फिक्स किए हैं, बाकी इसमें कोई यहाँ पे खास अपडेट नहीं है। जो आप पहले कर रहे थे फीचर जिनका इस्तेमाल आप पहले कर पा रहे थे वही है। यहाँ पे सैमसंग में एक बार ज़रूर देखेंगे, शायद सैमसंग में यहाँ पे कुछ ऐड कर दिया गया हो। तो सैमसंग में ये देखिए काफ़ी सारे मोबाइल हैं जो आपके ए टेन एस है, एम जीरो वन है, ए बारह है, ठीक है। इस प्रकार के जो सेट आपके नहीं हो रहे थे पहले वो यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं, जो कि आपको ईडीएल मोड में टेस्ट पॉइंट लगा के करवाने पड़ेंगे। जो आपके प्रीलोडर हैं वो भी आपके, अब देखिए यहाँ पे प्रीलोडर लिखा गया, प्रीलोडर वाले भी आपके हो जाएंगे, एसपीडी वाले भी आपके सपोर्ट करेगा, और यहाँ पे जो है एडीबी इनेबल करके आप किसी मोबाइल को करना चाहे वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, और ब्रोम मोड में आप किसी मोबाइल को कनेक्ट करवाना चाहे वो भी आप कर सकते हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे सैमसंग के सभी एरर यहाँ पे फिक्स कर दिए गए। अब आप सैमसंग के मोबाइल को यहाँ पे इरेज एफआरपी कर सकते हैं, जो आपका मेन होता है एफआरपी होता है, उसके बाद एमडीएम होता है, ठीक है। और जो है हार्ड रीसेट भी कर सकते हैं। वैसे तो आप सैमसंग के मोबाइल को वो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जो हार्ड रीसेट नहीं होते उनके लिए भी यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन यहाँ पे दिया होगा। ये रहा फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो जो आपके सैमसंग के मोबाइल है, पिन पैटर्न Password है तो फैक्ट्री रीसेट कर दो, और अगर उसमें एमडीएम है तो एमडीएम यहाँ से बाईपास कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं एफआरपी को। और कुछ मोबाइल ऐसे आ रहे हैं जिसमें यहाँ पे सैमसंग के ईएमआई नंबर भी अब आप रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ईएमआई नंबर का ऑप्शन इसमें ऐड कर दिया गया है, पहले भी था लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है, जो फीचर है वो यहाँ पे चेंज कर दिए गए हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ओरिजिनल ई एम आई रिस्टोर कर सकते हैं। अगर किसी भाई को नहीं पता है कौन से ई एम आई नंबर उसके मोबाइल में डले हुए थे तो वो ओरिजिनल ई एम आई नंबर यहाँ पे निकाल सकता है। कंडीशन ये है कि आपको अपना मोबाइल यहाँ पे रूट करना होगा, ठीक है। और काफ़ी रूट के भी कमेंट आ रहे हैं कि भाई रूट कैसे करें सैमसंग के मोबाइल को, उसके ऊपर भी मैं जल्द वीडियो बनाने वाला हूँ। उसके बाद पैच भी कर सकते हैं। माई बाई चांस आपने ई एम आई नंबर रिपेयर कर दिया और उसके बाद आपके मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा, ये इमरजेंसी कॉल आ रहा है या फिर एन जी स्टेटस आ रहा है, तो उस केस में आपको अपने मोबाइल को यहाँ पे पैच करना पड़ेगा। पैच का मतलब क्या होता है? पैच का मतलब एक किस्म से आपके मोबाइल में नेटवर्क को फिक्स करना है, ठीक है। सिंपल भाषा में वाईफाई को आप फॉरगेट कर सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे रीसेट ई एफ एस फाइल जो आपकी सिक्योरिटी फाइल होती है वो रीसेट कर सकते हो। और मोर फीचर में आएंगे तो यहाँ पे ई एन जी मडूम का एक छोटा सा फाइल होता है। अगर आपके मोबाइल में जो है एरर आ रहा है, ई एम आई नंबर रिपेयर नहीं हो रहे, तो यहाँ पे ये फाइल आपको राइट करनी पड़ेगी अपने मोबाइल में, ठीक है। उसके बाद जो आपके मोबाइल में प्रॉब्लम आ रही है वो फिक्स हो जाएगी, आपके मोबाइल का ई एम आई नंबर रिपेयर हो जाएगा। लेकिन जिनका नहीं हो रहा है यहाँ पे ट्राई करके ज़रूर देखना। लेकिन कुछ भाई अभी कमेंट करेंगे कि भाई जो है कौन कौन से मोबाइल पे सपोर्ट करेगा, तो यहाँ पे आपको मोबाइल की सारी लिस्ट मिल जाएगी। अभी यहाँ पे S twenty two, S twenty three ultra इन पे तो काम नहीं करेगा, देखिए हाइड हो गया है। तो इस बात का ध्यान रखा करो, जो भी मोबाइल पे वर्क नहीं करता वो यहाँ पे नहीं दिए हुए हैं। तो काफ़ी ऐसे मोबाइल है जिन पे काम नहीं करते भाई ये फीचर, ठीक है। यहाँ पे ये ई एम आई नंबर डाल के उसके बाद यहाँ पे रिपेयर पे क्लिक करके आप रिपेयर कर सकते हैं। सिंपल सा तरीका है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हवाई, ओप्पो, वीवो, रियलमी में तो यहाँ पे कुछ भी अपडेट नहीं दिया है, सेम ही होने वाले हैं। और यहाँ पे काफ़ी भाई इंतज़ार कर रहे हैं, मेरे को खुद भी इंतज़ार है कब इसमें जो है वीवो वाले, ओप्पो वाले का भी ई एम आई नंबर रिपेयरिंग का ऑप्शन निकल के आएगा। सैमसंग का दे दिया है, लेकिन सैमसंग में जो लेटेस्ट मोबाइल आ रहे हैं उनका थोड़ा सा इंतज़ार है हमें, तो जल्द ही वो भी आपको अपडेट दे दिया जाएगा। अभी तक तो चिलमेरा में भी नहीं आया है, कोई से और बॉक्स डोंगल में भी नहीं आया है सैमसंग को लेके लेटेस्ट अपडेट चला हुआ है। तो कुल मिला के भाई यही फीचर है इसमें। रोक चिप यहाँ पे दी है आपकी, एंड्रॉइड में आएंगे उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे ऐड की है, जिसमें आप यहाँ पे इरेज एफ आर पी कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं, रीड फ्लैश कर सकते हैं, राइट फ्लैश कर सकते हैं, यानी कि फ्लैश फाइल रीड कर सकते हैं और उसके बाद फ्लैश फाइल को दोबारा से मोबाइल में डाल भी सकते हैं। तो इस प्रकार के जो फीचर हैं आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं जो आपकी नई चिप आई हुई है। यहाँ पे कौन कौन से मोबाइल में लगी हुई है वो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। चाइनीज़ मोबाइलों में आ रही है, जितने भी चाइनीज़ मोबाइल आजकल के आ रहे हैं तो यहाँ पे देखिए सभी चाइनीज़ मोबाइलों में यहाँ पे दे दी गई है। ये आई सी अभी नई निकल के आई है, ऑटोमेटिक लोडर ये उठा लेगा। जनरल में यानी कि यूनिवर्सल में आएंगे, उसके बाद यूनिवर्सल में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे कोई खास ऑप्शन मेरे को नहीं दिखा है। इसमें बैकअप लेने का, रिस्टोर करने का और मोबाइल का व्हाट्सअप वगैरह का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे जनरल एफ आर पी का ऑप्शन दिया है, जिसमें क्यू आर कोड के द्वारा आप एफ आर पी बाईपास कर सकते हैं। जो नए मोबाइल आ रहे हैं वो आपके क्यू आर कोड से एफ आर पी बाईपास होते हैं। यहाँ पे एफ आर पी बाईपास करने के कई सारे मेथड इसमें दे दिए गए हैं। जो भी ओप्पो, वीवो, रियलमी कोई भी हो, ये सब पे काम करने वाला है। अभी देखिए आपने कोई फाइनेंस पे मोबाइल लिया है, उसके बाद उसको वो कैसे फाइनेंस लोग लगा देते हैं, वो मोबाइल में एक स्कैन करते हैं कोड को। वो स्कैन कैसे करते हैं, जैसे आप मोबाइल को रीसेट करते हैं, हेलो स्क्रीन पे आता है, तीन बार टैप करके वो स्कैन कर लेते हैं उस कोड को, उसके बाद उस मोबाइल में फाइनेंस लॉक लग जाता है, ठीक है। तो वैसे ही एफआरपी बाईपास करने के लिए ये तरीका यहाँ पे काम आता है। तो यही है भाई, और तो कोई खास अपडेट नहीं है इसमें। ईएमआई नंबर का अपडेट आपको जल्द ही दे दिया जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, चैनल को सब्सक्राइब करो, जिसको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करो भाई। जल्द ही आपके लिए एक से एक यहाँ पे टूल लेके आने वाले हैं, जिसमें आपको लाइव वीडियो मिलेगी, जिसमें E M I number repairing की भी होगी, अनलॉकिंग की भी, सारी वीडियो अब आपको लगातार आने वाली है, ठीक है। तो बहुत जल्द आपको ये जो है काम शुरू हो जाएगा भाई, जितने मोबाइल आएंगे सब रिपेयर करके आपको दिखाए जाएंगे। उसके लिए मैं एक सेटअप यहाँ पे बना रहा हूँ, थोड़ा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, जल्द ही आपको सेटअप मिल जाएगा, उसके बाद रिपेयर की वीडियो सभी आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने चलो।